हाई फ्रेंड्स आप सभी का हमारेस यूटूब चानल में स्वागत है मैं आज आपको बताने वाला हूँ रोबर्ट डॉनी जुनियर की उन मुवीज के बारे में जो मार्वल से नहीं है जितनी जानकरी आपको जाननी चाहिए उतनी जानकरी मैं एक मुवी के बारे में आपको बताऊंगा नमबर नाइन पे जो मुवी है वो है रिचर्ड थ्री ये 1995 की ड्रामा साइंस फ्रिक्शन वार मुवी है जिसे IMDB ने 7.4 की रेटिंग दी थी नमबर एट पे जो मुवी है वो है ड्यू ड्यू डेट ये 2010 में रिलीज हुई एडवेंचर कॉमेडी मुवी है जिसे IMDB ने 6.5 की रेटिंग दी थी जिसे नमबर की मुवी है वो है द जजज ये 2014 में रिलीज हुई जिसे IMDB ने 7.4 की रेटिंग दी थी जिसे IMDB ने 7.5 की रेटिंग दी थी दी थी प्रेटिंग दी थी अधियू नमबर पे जो मुवी है वो है जोडी एक ये 2007 में रिलीज हुई ग्राइम ड्रामा मिस्टरी मुवी है जिसे IMDB ने 7.7 की रेटिंग दी थी फोर नमबर पे जो मुवी है वो है किस किस बैंक बैंक ये 2005 में रिलीज हुई आक्शन क्राइम कॉमेडी मुवी है जिसे IMDB ने 7.5 की रेटिंग दी थी तीसरे नमबर पर जो मुवी है उसका नाम है ट्रॉपिक थंडर ये 2008 में रिलीज हुई आक्शन कॉमेडी वार मुवी है जिसे IMDB ने 7 की रेटिंग दी थी दूसरे नमबर पर जो मुवी है वो है शार्लॉक होम्स जो 2009 में रिलीज हुई आक्शन आडवेंचर क्राइम मुवी है जिसे IMDB ने 7.6 की रेटिंग दी थी नमबर वन पर जो मुवी है उसका नाम है चापलीन ये 1992 में रिलीज हुई बायोग्राफिक कॉमेडी मुवी है जिसे IMDB ने 7.6 की रेटिंग दी थी तो यार आज के लिए बस इतना ही रोबर्ट डॉनी जूनियर की नो फिल्मों के बारे में मैंने आपको बता दिया है जो मार्वल से नहीं है जिन मुवीज को आप हिंदी में या फिर इंग्लिश में देख सकते हो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबा दो मिलते हैं अगली वीडियो में तब सक के लिए बाए बाए